हाँра गया है हलो दोस्तो लास्ट क्लास में पढ़ने बैसिक-ORGNC- challenge के बारे में डिसकस किया था है और उसमें पढ़ने देखा था कि कोई कोई भी जो reaction होती है उसमें reactant part और reagent part आपस में कैसे react करते हैं और इनमें bond cleavage कैसे होता है और product में ये कैसे जाते हैं वाया intermediate के तो सारी चीज़े अपने discuss कल लास्ट क्लास में कर ली थी वहाँ भी कैसे होगी दूसरा अपने ये भी discuss कर लिया था कि है एक चीज़ अपने डिसकस की थी वह थी electron moment in organic compound की electron का मुवमेंट कहां से कहा होता तो मिने आपको बताया है कि high electron density से किदर होता है lower electron density की और होता है ठीक है फिर बाद में अपने देखा था कि इन सब को control करने के लिए अपन क्या पढ़ते हैं effect पढ़ते हैं जिनको electronic effect पोल ला एक होता है electromary के effect तो आज अपने स्टार्ट करेंगे इन में से inductive effect यहां type of electronic effect मैंने लिख रखाया inductive, fiber conjugation, resonance और electromary ठीक है तो सबसे पहले पने बात करते हैं आज inductive effect की है तो देखो मैं आपको पहले समझा देता हूँ example से जैसे carbon की chain है इस पे कोई x atom जुड़ा हुआ है और उस x atom पे मैंने मान रखा है कि electron negativity of x atom is greater than electron negativity of carbon यानि carbon से इसके electron negativity क्या है वो ज्यादा है अब आपको पता है जिसके electron negativity ज्यादा रहेगी तो इलेक्ट्रोनों को कौन लेगा वही लेगा तो मैं यहाँ पे देखो इन इलेक्ट्रोनों को इधर shift करवा रहा हूँ इसकी side तो यहाँ पे इसके उपर delta negative आएगा और इसके उपर delta positive इस carbon पे effect ज्यादा आएगा मैं लिख देता हूँ more affected carbon atom क्यों क्यों क्योंकि यह directly attached है इससे इससे यह electron ज्यादा कीचेगा इससे कम कीचेगा तो मैं यहाँ पे positive charge कम बना रहा हूँ इससे और कम कीचेगा तो इसके उपर में positive और कम बना रहा हूँ इस पे सबसे कम यानि मैं यहाँ लिख देता हूँ less affected carbon atom यानि अपन बोल सकते हैं कि जैसे जैसे distance बढ़ती है तो इस atom का effect कम होता जाता है तो effect ज्यादा किस पे आएगा जहां से यह directly attached रहेगा तो अपन ने क्या देखा electron negativity की वज़े से carbon के electron का यहाँ पे shifting हुआ है और shifting की दरुआ है जहाँ electron negativity उसकी ज़दा दी तो carbon के इन electron की shifting को यह अपन क्या बोलते हैं inductive effect क्या बोलते हैं inductive effect यहाँ पे electron की shifting होती है complete transfer नहीं होता है मैं यहाँ लिख देता हूँ not complete transfer of electron अगर complete हो जाएगा तो वो या तो hyperconjugation होगा या electromagnetic होगा या resonance होगा यहाँ complete transfer नहीं होता है तो यहाँ पे अपन सीधी भासा में बात करें तो अपन ऐसे बोलो सकते हैं कि carbon की chain में यदि कोई different atom जुड़ा हुआ है जिसकी electrone negativity carbon से ज़्यादा है तो carbon के electron की shifting होती है carbon के electron की shifting होकि उसे ही अपन क्या बोलेंगे inductive effect तो आप अब इसकी definition देख लो मैंने यह लिख वह आ है in a covalent single bond between non identical atom या non identical लिये मैंने carbon और x atom में कुछ भी हो सकता है जिसकी electrone negativity अपन ने ज़्यादा मन रखी है the bonding pair of bond is not said evenly between the two atom it is always attracted towards the more in atom is known as inductive effect यानि दो atom covalent bond से attach रहेंगे दोनों different रहेंगे जिसकी electrone negativity ज़्यादा होगी electron की sharing उसकी side जाएगी इसी को अपन क्या बोलते हैं inductive effect बोलते हैं यानि अपन बोल सकते हैं कि carbon की electron है वो shift हो रहें किसकी तरफ more in atom की तरफ छीक है अब carbon यहाँ पे देखो आप देख रहे हो carbon यहाँ पे positive charge यानि वो अपनी electron density को दे रहा है मतलब खुद बरबाद हो रहा है वो अब उस पे group लगेंगे इसको बचाने के लिए यह इसको और बरबाद करने के लिए दो ही काम हो सकते हैं या तो carbon को बचा ले या फिर उसको और वहाँ से बरबाद कर दे तो दो group लगेंगे वो होंगे plus i और minus i वाले group यानि एक तो ऐसे group जो उस पे electron density को बढ़ाएंगे एक ऐसे group जो उस पे electron density को गटाएंगे तो मैं यहाँ पर दो तरीके से इस inductive effect को explain करता हूँ next page पर मैं ले लेता हूँ यहाँ पर type of inductive effect दो तरीके से पढ़ेंगे एक तो पढ़ेंगे अपन minus i effect एक पढ़ेंगे अपन plus i effect एक तो पढ़ेंगे plus i और एक पढ़ेंगे इस पर minus i effect ठीक है अब मैं बात करता हूँ इनकी definition की simple है कुछ भी नहीं है इसमें minus i effect आप किसे बोलोगे ऐसे group जो carbon के उपर electron density को और कम कर दे ज्यान से सुना ऐसे group जो carbon की electron density को और कम कर रहे हैं उनको बोलेंगे अपन माइनस i group या माइनस i effect और plus i किसे बोलेंगे ऐसे group जो carbon के उपर electron density को बढ़ाते हो वो plus i effect कर लाएगा और उन group को क्या बोलेंगे plus i group बोलेंगे तो मैं definition लिख देता हूँ पहले देखो So, the effect is said to be minus i. If a group pulls the electron away from the away from the carbon atom, such group is called electron withdrawing group यानि e, w, g से इसको denote करेंगे electron withdrawing group मैंने यहाँ पर क्या लिखा रहा है कि आप minus i effect किसे बोलोगे ऐसे group जो carbon से electron density को क्या करते हो पुल करते हो खींचते हो उस पर electron density को कम कर रहे हो तो ऐसे group क्या कलाएंगे अपने minus i group या electron withdrawing group electron को खीचने वाले group और यह effect क्या कलाएंगा minus i कूल मिला के बात यह है कि यह electron density on carbon atom क्या करेंगे decrease करेंगे क्या करेंगे decrease करेंगे और मैं यह लिख देता हूँ इस पर प्लस आए वाले पर electron density on carbon atom यह क्या करेंगे यह करेंगे increase करेंगे इसकी definition देख लेते हैं फिर इन groupों की चर्चा करते हैं इनका order देख लेते हैं कि किसमें कितनी power रती है छीक है तो देखिए यह लिख देता हूँ the effect is said to be plus I if a group फुस दी एलेक्रोंस तोर्स कार्बन एंट such group is called electron such group is called electron such group is called electron releasing group electron releasing group ERG यानि प्लस आई एफेक्ट में क्या होगा कार्बन के उपर electron density बढ़ेगी अपने को यह याद रखना है माइनस आई में क्या होगा कार्बन के उपर electron density गटेगी बस और एक चीज जस्ट अभी मैंने आपको बताईए है की कार्बन की जैसे जैसे संक्या बढ़ती जाती है कार्बन से जैसे जैसे उस एटम से दूरी बढ़ती जाती है तो inductive effect कम होने लगता है तो मैं अगर आपको बात करूँ यहाँ पर देखो इधर इस साइड जाने पर inductive effect decrease हो रहा है यानि distance बढ़ने पर यह effect क्या होता है कम होता है तो मैं लिख देता हूं आई effect inversely होता है वन अपोन distance के यह चीज याद रखने है वन अपोन distance के यानि distance जैसे जैसे बढ़ती है तो यह effect क्या होता है कम होता जाता है ठीक अब minus i के जो group जुड़े वे हैं वो कौन-कौन से होते हैं उनका आपन order देख लेते हैं तो देखिए minus i में मैं सबसे पहले लिखता हूँ NF3 positive carbon पर 3 fluorine है एक यह जो valency खाली है यह nitrogen पर 3 fluorine जुड़े है एक valency carbon के साथ इसकी attach इसलिए मैंने इस पर positive charge रखा है फिर अपने लिखते हैं NR3 यह amines वाले हैं फिर देखेंगे NH3 positive NH3 positive उसके बाद देखेंगे अपन SR2 positive SR2 positive यह निसल पर दो एलकिल गुरूप जुड़े हैं एज लाइक कि वाटर कितर है oxygen पे मेली का है न तो इस पर 2 valency रहती है तीसरी carbon से जुड़े तो प्लस 4 जाएगा फिर देखते हैं अपन NO2 गुरूप उसके बाद में देखते हैं पन cyanide group फिर देखते हैं पन CHO LDide group फिर देखते हैं पन COOH यहनि carboxylic acid group फिर देखते हैं पन fluorine, chlorine, bromine और iodine फिर देखते हैं पन OR OH NH2 sorry NH2 से पहले पर एक छोड़ गए बीच में तो उसको लिख लेते हैं यही रेजर से मैं इसको अटा देता हूं यहां पर यह बच गया C, triple bond C, यह रह गए बीच में फिर आयेगा NH2 फिर आयेगा अपने यहां पर phenyl group यह वाला group अगरटेच है फिर C, double bond C सबसे लास्ट में है hydrogen इसको reference मानके यह दिया हुआ है चीक है तो देखो सबसे पहले मैंने लिखा है positive वाले तो positive वाले है न की electron negativity higher रहती है high electron negativity electron negativity याद रखना आप जिसके उपर positive चार्ज आ जाये किसी एक्टम पे तो उस पर protonों की संग्या बढ़ जाती है proton का portion बढ़ जाता है तो उसकी electron negativity भी क्या होती है इनक्रीज हो जाती है positive चार्ज वाले की electron negativity क्या होती है जादा होती है क्योंकि electronों को जादा ट्रक करेंगे यानि सबसे ज़दा कार्बन से electronों को कौन कीचेगा जिसकी electron negativity जादा होगी तो मैंने यहाँ पर देखो यह लिखा है जिन पे positive चार्ज आ रहता है सबसे आगे है और इसके तो फ्लोरीन भी जुड़े है फ्लोरीन तो ओल्रेडी खुद भी गया होती है हाई electron negative और यह nitrogen को और जादा electron negative atom बना देंगे ऐसे ही मैंने nitrogen के प्लस वाले लिके हैं उसके बाद मैं nitrogen, cyanide, CHO, COH, fluorine, chlorine, bromine, इनको भी याद रखना है बिल्कुल easy है सबसे पहले positive वाले याद रखना है फिर बीच में कुछ functional group आ जाएंगे फिर यह fluorine, chlorine, bromine, substitute आ जाएंगे फिर OR, OH को और NS2 को इनको याद रखना है ऐसे ही मैं यहाँ पे बात कर लेता हूँ plus i group की तो plus i वाले जो group होंगे कौण कौण से होंगे देखो, यहाँ पे उसका just उल्टा है positive charge आने से electron density बढ़ती है negative charge आने से electron density गढ़ती है मतलब electron देने की tendency रहेगी क्योंकि already negative charge है ना उसके उपर तो वो electron देगा, electron density है उसके पास, तो सबसे ज़्यादा CH2 minus फिर NH minus फिर O minus, COO minus फिर अपन को देखना है 3 degree 2 degree 1 degree और 0 degree hydrocarbon अब यह 3 degree, 2 degree, 1 degree, 0 degree क्या है मैं आपको यहाँ पे बिरिपली तोड़ा सा बता देता हूं देखो इदर अगर कारवन के चारों और 3 कारवन जुड़े है कारवन के चारों और 3 कारवन जुड़े है या 4 कारवन जुड़े है देखना देखो इदर यह कारवन है, इसके इदर भी कारवन है, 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 तो इसके डिगरी क्या होगी? यह 4 डिगरी कारवन है क्या है यह 4 degree carbon यहाँ पर देखो यह जो carbon है कितने carbon से टेज है 1, 2, 3 3 carbon से टेज है इसके degree होगी 3 यहाँ पर देखो यह carbon कितने से टेज है 1 carbon से तो इसके degree कितनी होगी 1 degree तो ऐसे degree decide करते है यानि एक carbon से कितने carbon जुड़े होगी उसके according degree decide होती है तो यह 4 degree हो सकते है, 3 degree हो सकते है, 2 degree हो सकता है, यह 0 degree हो सकता है, जिसके कोई भी carbon अटेज नहीं हो, इस वाले के कुछ भी अटेज नहीं है, तो इसको अपन बोलेंगे क्या, 0 degree carbon, तो degree अपन ऐसे define करते हैं, तो यहां 3 degree की electron देने की tendency ज्यादा होती है, 2 degree कम होती है, 1 degree कम होती यह आई बास समझ में तो यह था प्लस आई और माइनस आई का मैंने सारे सारे गुरूपों का ओडर यहां पर डेस्क्रिप्ट कर लिया है ठीक है अब अपनग चलते हैं इसके एप्लिकेशन पोर्षन पे वहां से आपके एकजाम में कोशन आते हैं आपको ये चीजे याद रखनी है ये वाली और इधर वाली ये दोनों के दोनों आपको याद रखनी है और भी कोई चीज होगी तो मैं वो add-on करता जाओंगो इसमें, हाँ, एक और चीज याद रख लेना, hydrogen के 3 isotope होते हैं, hydrogen के, 3 isotope, कौण-कौण से, tritium, deuterium और proteium, tritrium, deuterium और proteium, तो, इन isotope में, tritium की, plus i effect की tendency जदा होती है, deuterium से, जो अपना proteium होता है, उसकी, deuterium से कम होती है, तो, यह आपको याद रखना है, ठीक है, यह है इनका, plus i का, कई बार exam से, यहाँ से भी question, पूछा हुआ है, ठीक है, अब, next अपना चलते हैं, इसके, application of inductive effect, application of inductive effect, सबसे पहले अपन बात करते हैं, stability of carb catein and carb anion, stability of carb catein and carb anion, सबसे पहले अपन यहाँ पर discuss कर लेते हैं, सबसे पहले इसको डिसकस करते हैं, ठीक है, तो देखे, मैं यहाँ पहले लिख देता हूँ, फिर मैं आपको explanation भी दूंगा उसका न, पहले मैं लिख देता हूँ, कि stability of carb catein, यह directly proportional होती है किसके, plus i effect के, और inversely होती है, minus i effect के, ठीक है, यह आपको, याद रखना है, अभी मैं इसका explanation दे दूंगा, मैंने आपको class में भी समझाया था, कि इस universe में, हर एक, all things, हर एक वस्तू, वो क्या होना चाहती है, get neutralized, क्या होना चाहती है, neutralized होना चाहती है, यानि, किसी के उपर, plus charge आ रखा है, तो वो क्या लेगी, gain electron, और किसी के उपर minus charge आ रखा है, तो वो क्या करेगी, lose electron, electronों को वहाँ से, बाहर निकार लेगी, ठीक है, ये चीज़ आपको याद रखनी, ये चीज़ आपको याद हो गई, इसको आपने समझ लिया, तो आप ऐसे मानों की, goc को आसा नी से समझ लोगे, बस आपको ये याद रखना है, कि हर एक things, हमेशा neutralization की तरफ जाती है, अगर उस पे positive charge आ रखा है, तो electron gain करेगी, negative charge आ रखा है, तो उसको lose करेगी, electron को lose करेगी, ठीक है, अब जिस पे positive charge आ रखा है, उसको चाहिए electron, यानि मैं बोल सकता हूँ कि इसमें electron कोण दे सकता है, तो plus i group दे सकते हैं, आप बोल दोगे, बिल्कुल सही बात है, अब ये अपन ने पढ़ा है, ना, carbon पे electron density कोण बढ़ाएगा, जो plus i वाले होंगे, carbon पे electron density कोण गटाएगा, जो minus i वाले होंगे, ठीक है, तो negative charge, इस पे electron का loss कैसे होगा, minus i group से, आई वाल समझ में, तो carbon पे electron देने वाले group, अगर जुड़े रहेंगे carbon के time पे, तो उसमें stabilization आएगा, क्योंकि इसको electron चाहिए, neutralization की तरफ जाएगा है, इसको जाना है किदर, neutral की तरफ, इसको भी जाना है किदर, neutral की तरफ, तो दोनों को neutral क दोनों की तरफ जाना है, लेकिन इनके फात अलग-अलग है, उल्टे हैं, एक दूसरे के 180 पे हैं, इसको चाहिए electron, इसको electron को बाहर निकालना है, तो मैंने यहाँ पे लिखा देगो, कारब के time, तो plus i effect अगर जुड़े रहेंगे, यानि जितने ज़्यदा प्लस i जुड़ करेंगे, कारब के time, उतने ही ज़्यदा electron लेगा, और minus i में तो उल्टा हो जाएगो, तो ब्रबाद कर देगो, चीक है, अब मैं आपको और अच्छे से समझाता हूँ, यहाँ पे देखो, अपन लेते हैं, यह CH3, यह CH3, यहाँ पे CH3, यह प्लस में ने बनाया है, एक यहा लेते हैं, यहाँ प्लस लिख दिया हमेने, CH2, CH3, और यहाँ पे simple ले लेते हैं, अपन CH3, ठीक, यह में ने यहाँ पे positive carbocation ले लिये हैं, अब देखो, इस carbon पे आप देखो कि कितने carbon attached है, 1, 2, 3, तुम्हें इसको बोल सकता हूँ कि 3 degree carbocation है, इस पे 2 attach है तो 2 degree carbocation, इस पे 1 attach है तो 1 degree carbocation, इस पे कुछ भी attach नहीं है तो इसको 0 degree carbocation अपन बोल सकते हैं, अब देखो, इस carbon के उपर positive charge है, इस positive charge को चाहिए, इसको required है किसकी? required electron, क्योंकि neutral होना न, plus है, तो ये neutral के तरब कब जाएगा, जब electron लेगा और खुद neutral होना चाहिए, तो इसके उपर 3 group जुड़ेवे हैं, एक, दो, तीन, इसको बोला जाता, plus है group, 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 इसको बोला जाता, plus है तो भी इस बात है जो नोट्रल की तरफ ज़्यादा जाएगा वो ज़्यादा stable होगा जो कम जा रहा है वो कम stable होगा तो मैं बोल सकता हूँ कि 3 degree कार्ब के time की stability ज़्यादा है 2 degree से 2 degree की ज़्यादा 1 degree से 1 degree की ज़्यादा 0 degree से तो यह इनके stabilization का order है किसका है कार्ब के time के stabilization का order stability order आई बात समझ में यह कार्ब के time के stability का order है तो यह आपको याद रखना है plus I effect ज़्यादा रहेगा तो कार्ब के time को stabilization ज़्यादा मिलेगा minus I ज़्यादा रहेगा तो stabilization कम हो जाएगा ठीक है एक और चीज आप यहाँ पर एक rule याद कर लेना वैसे मैंने आपको समझा दिया था हूं पर इसको dnp कि इसके according देखना आपको सबसे पहले आपको कोई group जुड़ा रहेगा न यह तो simple से हैं अभी मैं आगे करवाँगा तो सबसे पहले आपको group में distance देखना है फिर number देखना है फिर group की power देखनी यानि वो जो order लिखवा है तो उसको देखना है इसको distance बोलते हैं मैं ऐसे example करवा हूँगा आपको confusion में नहीं जाना है मैं example करवा दूँगा आपको यह group के number है यह group की power है इसे example करवा हूँगा मैं जहां पर आप देखोगे कि दो group एक जगा जुड़े वे तो फिर उसको कैसे करेंगे दो गुरूप अलग जगा तो उसको कैसे करेंगे कहीं जगा group जादा तो कैसे करेंगे अब अपने next चलते हैं अपने question की तरह तो देखो CH3 CH2 CH CH2 positive यहां जोड़ दिया मैंने fluorine CH3 CH2 CH यहां जोड़ दिया chlorine CH3 CH2 CH यहां जोड़ दिया bromine CH2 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 अब आपसे पूचा गया है कि इनके stability का order क्या होगा कार्ब केटा इनकी stability का order क्या होगा तो देखे student कार्बन की संक्या सब में सेम है चीक है तो distance वाले logic से तो आपन शोल करी नहीं सकते नम्मर देखो ग्रूपों की संक्या है यहां पे भी एक ही है यहां पे भी एक ही है यहां पे भी एक ही है तो नम्मर वाले से भी सोल नहीं होगी पावर देखना आप तो पावर वाले से सोल हो जाएगी यह जो F जुड़ा हुआ है कि फ्लोरीन ये हैं मोर इन एटम और ये क्या करता है इलेक्ट्रोनों को खीचता है इलेक्ट्रोन विड्रोइंग ग्रूप है यानि ये माइनस आई वाला है और आप देखो कार्ब केटाइन पे अगर पास में माइनस आई वाला ग्रूप जुड़ा हुआ है तो इसके उपर पास में माइनस आई वाले लगा रहे हो यानि ये उलेक्ट्रोनों को खीचने वाले लगा रहे हो तो वह हां से पहले से पास में मोरी ऑर जाएगा जब और पोजिटिव आजाएगा तो neutral की तरफ थोड़ी जा रहा हो वो जा रहा destabilization की तरफ तो वहाँ पे आप देखोगे कि यह जो minus i group है इसको destabilize कर रहा है और destabilize भी वो ज़्यादा करेगा जिसकी minus i effect की tendency ज़्यादा होगी तो मैं यह लिख देता हूँ minus i effect इसका ज़्यादा रहेगा वो carb ketine less stabilize होगा मैंने अभी बताया है minus i effect देख लो आप inversely होता है जितना ज़्यादा होगा carb ketine की stability उतनी ही कम होगी यहाँ stability order में लिख देता हूँ इनका stabilization का जैसे इसको A माल लेते हैं B, C तो stability order क्या हो जाएगा stability order हो जाएगा C की ज़्यादा आएगी B की उसे कम और A की सब से कम stability order यह हो जाएगा आए बास समझ में ऐसे ही question आपको करने यह आपके exam में ऐसे ही question आते हैं ठीक है? ऐसे ही question आपके exam में आएंगे अब मैं आपको और example समझाता हूँ CH3 cヤा जोड़ रहा है fluorine CH2 positive एक है CH3 cया जोड़ रहा fluorine या mechanisms CH2 positive और एक है CH3 CH2 है यह एक fluorine जोड़ रहा है CH2 CH2 positive देखो करें तीन कार्बन है, इसमें भी तीन कार्बन है, इसमें भी तीन कार्बन है, पोजिटिव चार सब में दिख रहा है आपको, यहां पे देखो, मैं रेड पें से मार्क कर देता हूं ताकि आपको अच्छे से उपज़र हो जाए, यहां पे देखो यह जो फ्लोरीन है, यह माइनस लगा रहा है यहां इस carbon पे 2-i है और यहां पे भी minus i लगा हुआ है सबसे पहले आप distance चेक करो सबसे पहले आप क्या चेक होगे distance फिर उसके बाद जाओगे आप number पे फिर उसके बाद जाओगे आप power पे तो distance देखो यहां पे यह जो फ्लोरीन जुड़ा हुआ है और यह जो फ्लोरीन जुड़ा हुआ है यह इक्वल distance पे हैं यहां पे distance ज़्यादा हो गई तो इसका effect कम होगा तो मैं minus i यहां पे minimum लिख देता हूं मैंने आपको बोला है कि जैसे जैसे distance बढ़ती जाती है गुरूप का effect कम होता जाता है ठीक है यहां minus i और यहां minus i दोनों अपनको चेक करने हैं तो distance से तो यहां काम नहीं होगा यहां पे भी काम नहीं होगा फिर बात करते हैं अपन नम्मर की तो नम्मर देखो यहां पे एक है यहां पे दो है तो नम्मर ज्यादा है ना तो minus i में यहां लिख देता हूं maximum minus i इसकी तुल्णा में यहां पे कम है यहां दो फ्लोरीन जुड़े हुए आप खुद सोचके यहां से जवाब दे सकते हो कि CH2 positive के पास वाले कारवन पे दो फ्लोरीन जुड़े हुए हैं यानि दो खींचिने वाले हैं तो इसको तो बहुत बुरी तरीके से बरबाद कर देंगे इलेक्ट्रोनों को सबको खींच जाएंगे तो कहां से stabilization में आएगा नहीं आएगा वो तो यह वाला ज्यादा stable होगा इसके comparison में सबसे ज़्यादा तो कौन सा होगा आपको दिख रहा है इसमें fluorine सबसे ज़्यादा distance में है तो मैं यह लिख देता हूँ इसको A, इसको B, इसको C, तो C की stability सबसे ज़्यादा आएगी उससे कम होगा A, उससे कम होगा B, तो यह carb ketine की stability का order था, फिर अपन next question देख CH3, CH2, positive, CH3, CH, C, sorry, यहाँ पे लिखना आपको NH3, NH3, positive, CH3, CH3, CH, fluorine, CH2, positive, अब यहाँ पे आपको तीन compound अलग अलग दे रहे हैं, carb ketine बना रहे हैं, group जोड़ रहे हैं, आपको इस question को करना है, सबसे पहले आप distance पे जाओ, सारे के सारे second position पे जुड़े वे हैं, देखो यह भी यहाँ जुड़ा second पे, यह भी second पे, यह भी second पे, फिर देखो number of groups, सब में एक एक ही जुड़े हुए हैं, फिर बात करते हैं, पन पावर की, तो यहाँ पे देखो, यह जो group जुड़ा हुआ है, यह है, minus i group, और यह सबसे आगे रहता है, मैंने आपको प्लस वाले तो बताएं, minus i, plus है ना, यह तो उस पे, plus charge को बहुत ज़्याद अबर बा यह तो electron density को बढ़ाएगा, plus i है ना, यह तो इसको बढ़िया अच्छे तरीके से stabilization में बेजेगा इसको, तो सबसे ज़्यादा जो stable होगा, वो तो plus i वाला होगा, तो a ज़्यादा stable, अब आपको देखना, b और c में, दोनों में minus i जुड़े हैं, लेकिन minus i minimum का है, वो ज़ से electron maximum वाला हो, तो उसको बरबाद कर देगा, तो यहाँ पर c सबसे कम stable होगा, b, तो यह इसका correct answer होगा, छीक है, अब next question के अपने बात करते हैं, ऐसे ही, थोड़े different type के ले ले लेते हैं अपने question, देखो इदर, CH3, CH, NF3+, CS2+, CS3, CH, CM, CS2+, CS3, CH, FLORINE, CS2+, CS3, CH, CS3, CH, CS3, CH, CH2 positive, तो यहाँ पर आप देख सकते हो, देखो इदर, यह है, most powerful, minus i यहाँ पर भेंगर वड़ा है, maximum है, इदर minus i minimum है, और इदर minus i यह बीच में आ गया है, यह mid में, minus i mid वड़ा है, ना तो कम ना ज़ादा, और यहाँ तो क्या लगा हुआ है, plus i group लगा हुआ है, तो plus i वड़ा तो सबसे ज़्यदा stable होगा, minus i जिसमें minimum है वो ज़्यदा stable होता है, यह वाला तो least stable होगा, यह इसका stability order, stability order of carb ketine, तो आपको समझ में आ गया होगा, कि carb ketine में अपनको क्या चेक करना है, आप वो यह देखना है, कौन सा group minus i वड़ा, कौन सा plus i वाला, plus i वाले group जो जुड़े होए हैं, वो electron density को बढ़ाएंगे और वो उसको stabilization देंगे, minus i वाले group electron density को घटाएंगे, वो उसको destabilization देंगे, उसको stable नहीं करेंगे, आपको DNP rule के coding चलना है, distance check करना है, फिर number check करना, फिर power check करना है, इसका मैं एक example और देता हूँ, ताकि आपको confusion नहीं रहेगा, जैसे देखो, CH3, CH, यहां जुड़ावा fluorine, CH2 positive, CH fluorine, यहां जुड़ावा fluorine, CH2, CH2 positive, CH2, CH2 positive, देखो, इससे समझ मैं जाएगा, आपको सबसे पहले group check करना है, यह minus i, यह minus i, यह minus i, यहां पे भी minus, सारे के सारे minus i जुड़ावा, अब आप carbon पे distance check करो, तो सबसे पहले देखो, इसके पास वाले carbon पे fluorine जुड़ा हुआ है, इसके पास वाले fluorine नहीं है, इसके पास वाले fluorine नहीं है, तो सबसे पहले तो आप इसको अलग कर लो यह A है यह B है, यह C है तो A वाड़े पे माइनस आई सबसे ज़्यादा होगा मेक्जिमम डिस्टेंस एकड़ी है पहले आपको क्योंकि यह डिस्टेंस पे डिपेंड करता है इसलिए डिस्टेंस को मैंने पहले लिया है डिस्टेंस जैसे जैसे बढ़ती जाती है कम होता जाता है तो डिस्टेंस पे आप जब देखोगे यह फ्लोरीन सबसे नज़्दीक है यह मेक्जिमम डिस्टेंस आई तो A की स्टेबिलिटी तो सबसे कम आनी ही है यह तो ते हो गया, फिर आपको देखना है, दूसरा B और C वाला, तो देखो, सेकंड पे कुछ भी नहीं है, तो यह तो common है, थर्ड पे देखो, दो फ्लोरीन है, यहाँ पे एक फ्लोरीन है, डिस्टेंस काम नहीं करेगी, अब अब चलना आपन को नम्मर पे, किस पे चलना है नम्मर पे, यहाँ पे दो हैं, तो यहाँ इसकी तुलना में ज़्यादा एफेक्ट लगेगा, माइनस आई का, तो यानि मैं बोल सकता हूँ, कि C वाला ज़्यादा इस्टेवल होगा, बीच में आएगा, B वाला, तो यह D, N, B, रूल से आपको कैसे करना है, यह समझ में आ तो फिर जाना है, नम्मर पे, नम्मर ओव ग्रूप, फिर नम्मर ओव ग्रूप से हैं, तो फिर जाना अपन को पावर पे जो ओर्डर बना रहे हैं, तो यह चीजा आपको याद रखनी है, आई बास समझ में, अब कुछ एग्जामपल अपन यह भी कर लेते, जैसे देखो CH3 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 positive sorry इसके isotope ले रहे ना पड़ तो isotope में मैं इसको एक example ले लेता हूँ ताकि आपको confusion नहीं हो C D 3 C CD3 C CD3 positive CT3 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 positive देखे student आपने periodic table पड़ी है उसमें isotope पड़ा होगा ठीक है isotope ऐसे atoms होते हैं जिनमें number of protons equal होते हैं neutrons की संके उसमें बढ़ती जाती है hydrogen के 3 isotope होते हैं एक तो 1H1 होता है एक 1H2 होता है एक 1H3 होता है चीक है यह hydrogen के isotope होते हैं इसको hydrogen 1H1 वाले को बोलते हैं protium इसको बोलते हैं deuterium इसको D से denote करते हैं इसको बोलते है tritium इसको क्या बोलते हैं tritium इसको T से denote करते हैं तो मैंने आपको लिख वाया था plus I order और ट्रिटियम का ज़्यादा होता है ड्यूटेरियम का ज़्यादा होता है किसे हैं हाइड्रोजन से तो प्लस आई ओडर आपको यह याद रखना है तो आप बता सकते हो कौन सा कार्वोगे टाइन इस्टेबल होगा देखो Tritium ODA Tritium ODA Car of Getter सबसे ज़्यदा Stable होगा क्यों हो क्योंकि इसका जो plus i है वो Maximum है मैंने भी हुदा है ना plus i में Tritium ODA सबसे आगे रहता है तो जाँ t जुड़ा हो उसका plus i Maximum होगा जाँ जुड़ा हो उसका plus i क्या होगा minimum होगा तो यहां पर plus i इसका ज़्यादा है तो यह इस positive charge को ज़्यादा electron देगा ज़्यादा electron देगा तो इसको जल्दी neutral कर देगा और यह भी यह होना चाहेगा कि मेरे को neutral होना है तो जो जल्दी neutral हो जाएगा उस पर group अगर electron देने वाले लगे हुए हैं तो उसकी stability जादा आती है तो ये जादा stable होगा ये stability order ये important है इसको याद रखना ये कई बार exam में पूछा हुआ है चीक है अब next अपन बात करते हैं second कार्व A9 stability कार्व A9 stability तो stability of कार्व A9 जस्ट कार्व के टाइन की उल्टी है A9 है न इलेक्रोन कम करने कम कब होंगे माइनस आ लगा दो minus i effect के directly और 1 upon plus i के inversely तो ये इसका stability order होगा जस्ट उसका उल्टा हो जाएगा चीक है तो मैं एक्जामपल लेता हूँ CH3- C, CH3, CH3 jus C, CH3, CH3 variance ये होगा ठीक है यह 0 डिग्री हो गया मैंने बताया था कार्बन पे देखलो आपकी कार्बन कितने कार्बन से जुड़ा हुआ कोई कार्बन यह 0 डिग्री यह कार्बन एक से जुड़ा हुआ 1 डिग्री यह कार्बन 2 से जुड़ा हुआ 2 डिग्री यह कार्बन 3 से जुड़ा हुआ तो 3 डिग ने, तो हभी किते जुड़े वें, यहां तो अमबार लगा दिये, तीन जुड़े वें यांपे देखो ये फ्लस हाई, ये फ्लस हाई, ये फ्लस हाई, ये फ्लस हाई अब देखो इस negative charge को यहां से neutral की तरब जाना तो ये अपने येक्ट्रोनों को कम करना चाहेगा ये क्या चाहेगा loss of electron और loss of electron कब होगा जब खीचने वाले group जुड़े रहेंगे अगर आपने देने वाले इसके जोड़ दिये तो ये क्या खाग करेगा कम नहीं कर पाएगा ये तो और इसके electron density को बड़ा देगा तो जहां पे plus i वाले group जुड़े वे अटेस्ट ये more stable होगा more stable क्यों? क्योंकि यहां पे क्या है less plus i effect तो सबसे ज़्यदा stable ये होगा उससे कम ये उससे कम यानि 0 degree carbon 9 सबसे ज़्यदा होगा 1 degree उससे कम होगा 2 degree सबसे कम 3 degree की stability सबसे कम होगी ये important है ये इसका stability order है आई बास समझ में अब जैसे carb ketine के cases बढ़ेते वैसे के वैसे इसके बढ़ लेते हैं फिर next acidic strength का topic upon discuss करेंगे चीक है तो देखो CH2 CH CH3 यहां पे मैंने जोड़ दिया NO2 ये negative CH2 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 यहां मैंने जोड़ दिया O minus ये negative फिर जोड़ दिया मैंने CH2 minus CH2 CH3 देखो इसको मैंने दे दिया है A इसको नाम दिया है B वड़ा compound ये C वड़ा अब देखो negative charge है ना आपको check करना है कि इसके पास में कौन से group जुड़े हैं आप चेक रो ये NO2 ये minus आई ग्रूप O minus negative charge आ रखा है oxygen की electron negativity और कम हो जाती electron देने की tendency हो जाती इस पे तो electron density अल्रेडी बड़ी हुई है ना तो ये तो देगा यहाँ पे देख सकते हो आप ये plus i और इधर भी आप देख सकते हो ये क्या है ये भी plus i है ये भी क्या है plus i तो आप check करिए बिल्कुल यहाँ पे देखो carbon पे NO2 गूरूप जुड़ा हुआ minus i minus i वाले तो favor वाले गूरूप है सारी की सारी density को क्या कर लेंगे इधर खीच लेंगे जबकि यहाँ क्या है इधर बढ़ाएंगे electron density को यह इधर बढ़ाएंगे यहाँ भी बढ़ाएंगे तो यहाँ तो पहले से बढ़ी हुई है अगर electron density बढ़ा हो गए तो यहाँ पे electron density इसको destabilization में ले जाएगी तो NO2 जहां जुड़ा हुआ है minus i वाला वो इसको stable करेगा तो एक की stability ज़्यादा होगी फिर आप चेक करो यहाँ minus i maximum है यहाँ minus i minimum है यह negative charge को ज़्यादा बढ़ाएगा इसलिए ज़्यादा destabilization करवाएगा इसलिए जो plus i minimum है वो ज़्यादा stable होगा किस से इस से तो यह इसका stability का stability का order है आई बास समझ में फिर बात करते हैं अपन next topic की वो होता है acidic strength वाला ठीक है तो acidic strength को अपन next class में discuss करेंगे अपन को यहाँ पर पढ़ना है carbox leak acid की और alcohol की acidic strength जो आपके 12th class में बहुत ज़्यादा काम में आएगी ठीक है तो आप इसको अच्छे से समझ के बढ़िया से notebook में इसको उतारना और कोई चीज अगर समझ में नहीं आये तो फिर मेर को आप बताना acid की strength वाला अपन कल की class में discuss करेंगे चीक है दन्यवाद करेंगे